देखिए स्टूडेंट, हम लोग अप्रोक्सीमेशन, डिफरेंशिएशन एंड अप्रोक्सीमेशन वाला चैप्टर जो पढ़ रहे थे हम लोग, उसके कुछ जो लैंग्वेज वाले क्वेश्चंस थे हमने वन टू एट वाले क्वेश्चंस करवा दिए थे। आज हम लोग लास्ट के जो लैंग्वेज वाले क्वेश्चंस हैं ये सारे एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन दिए गए हैं। टेन से लेकर सिक्सटीन तक क्वेश्चंस पे बात करेंगे, कुछ हम लोग नाइन वाले क्वेश्चंस के पार्ट पे बात करेंगे। तो थोड़ा समझना बेटा, क्वेश्चन नंबर आपके पास दिया गया टेन। देखिए बुक में आप देख सकते हैं आर डी शर्मा में क्वेश्चन नंबर टेन और इलेवन दोनों एक जैसे क्वेश्चन है। जो टेन वाला दिया गया, find the approximate value of f two point zero one where f x equal to four x square plus five x plus two. आपको इसकी वैल्यू फाइंड करना है और आपके पास गिवन है f x equal to four x square plus five x plus two. थोड़ा सा समझना बेटा क्वेश्चन सॉल्व कैसे किए जाएंगे। सबसे पहले हमने क्या कहा था कि x equal to two let करेंगे और ये पूरा एक्स प्लस डेल्टा एक्स होगा। ये पूरा क्या होगा, एक्स प्लस, ये पूरी वैल्यू जो होगी वो एक्स प्लस डेल्टा एक्स होगी। अब देखिए एक्स प्लस जो डेल्टा एक्स की वैल्यू वो टू पॉइंट जीरो वन है, तो अगर हम एक्स की जगह पर टू रखेंगे तो डेल्टा एक्स आपके पास निकल कर आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो वन। अब सबसे पहले हम ये देखते हैं कि जो आपके पास फंक्शन एफ एक्स है, एफ एक्स को हम लोग वाई के इक्वल टू मानते हैं और वाई इक्वल टू गिवन है four x square plus five x plus two. Four x square plus five x plus two जो वाई की वैल्यू अगर हम इसका डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiate with respect to x करते हैं, तो डी वाई अपॉन जो डी एक्स की वैल्यू आने वाली है फोर एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा और फाइव एक्स का फाइव हो जाएगा, तो यानी कि एट एक्स प्लस फाइव इसकी d y upon d x की वैल्यू आएगी। दोनों तरफ बेटा हम लोग इसमें डेल्टा एक्स का मल्टीप्लाई कर देंगे, समझना बेटा इसको, दोनों तरफ हम डेल्टा एक्स का अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो d y upon d x into delta x आप समझ रहे होंगे डेल्टा वाई हो जाता है। क्या हो जाता है, डेल्टा वाई। क्या हो जाता है, डेल्टा वाई। सुनिए अब यहाँ पे एक्स और डेल्टा एक्स, एक्स और डेल्टा एक्स की जो वैल्यू आपको क्वेश्चन में दी गई है, ये देखिए आप समझ रहे होंगे, सामने देखिए डेल्टा एक्स है और ये आपको वैल्यू दी गई एक्स, एक्स और डेल्टा एक्स की जो वैल्यू आपके पास गिवन है वो वैल्यू आप यहाँ पे पुट करेंगे तो ये डेल्टा वाई आ जाएगा। हमें निकालना क्या होता है, वाई प्लस डेल्टा वाई। क्या निकालना होता है, वाई प्लस डेल्टा वाई। हमें फाइंड करना होता है पूरे अप्रोक्सीमेशन में वाई प्लस डेल्टा वाई। आप थोड़ा समझो, वाई की वैल्यू ये गिवन है, एक्स की जगह पे टू रखेंगे तो वाई की वैल्यू क्या निकल कर आ जाएगी, ट्वेंटी एट। ये वाई आ गया और ये डेल्टा वाई है। अब वाई प्लस डेल्टा वाई होता है f x plus delta x, बिल्कुल सही है। अगर एक्स प्लस डेल्टा एक्स की जगह पे आप two point x plus delta x की जगह पे आप टू पॉइंट जीरो वन रखेंगे तो वैल्यू जिसकी फाइंड करना वो वैल्यू फाइंड हो जाएगी। अब वाई और डेल्टा वाई की वैल्यू रखेंगे तो ये सॉल्यूशन मिल जाएगा। आप थोड़ा समझना, सेकंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास दिया गया। देखिए क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है, ऐसे क्वेश्चंस आपके नाइन वाले क्वेश्चंस के कुछ पार्ट दिए गए हैं, तो थोड़ा सा समझना है। ये लॉग के बेसिस पर क्वेश्चन है, वरना क्वेश्चन बहुत आसान है, परेशान होने की जरूरत नहीं। नहीं आप पता चले लॉग देख के बड़बड़ा जाए उसको कि हाँ लॉग आ गया, अब कैसे सॉल्व होगा ये भगवान, ऐसा कहीं कुछ नहीं है। क्वेश्चन आसान है, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, समझो बेटा इसको।
Find approximate value of log 1005 base 10, इसकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालना है आपको, जबकि गिवन है लॉग ई बेस 10 पर जो वैल्यू गिवन है वो 0.4343, 0.4343 ये गिवन है लॉग ई बेस 10 पर वैल्यू आपको समझना बेटा। हमने लेट किया x equal to 1000, क्योंकि बेस 10 के रिस्पेक्ट में 1000 की लॉग में वैल्यू आसानी से निकाली जा सकती है। बेस 10 पर लॉग 1000 की वैल्यू 3 होती है, बेस 10 पर लॉग 100 की वैल्यू 2 होती है, बेस 10 पर लॉग 10 की वैल्यू 1 होती है। ध्यान से सुनना एक एक बात को। X प्लस डेल्टा एक्स की वैल्यू ये दी गई है, आप x की वैल्यू रखें डेल्टा x आ जाएगा, x equal, अब देखिए ये तो था अप्रोक्सीमेट वाला पार्ट। अब x equal अगर आप 1005 जो आपको यहाँ दिया गया ना, आप इसको जब डिफ्रेंशिएट करते हैं तो इसको अलग लेट करते हैं, जब इसका अप्रोक्सीमेट करते हैं तो इसको अलग लेट करते हैं। ध्यान से सुनना एक एक बात को, नहीं आप परेशान हो जाए कि सर आपने ये लेट किया यहाँ पे कैसे रख दिया। पूरे क्वेश्चन का वही प्रोसेस है। एक बार आप अप्रोक्सीमेट करने के लिए वैल्यू लेट करते हो, एक बार आप उसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए वैल्यू लेट करते हैं। तो सुनिए मेरी पूरी बात को जरा। अब बाई एक्स इक्वल टू आपने लेट किया 1005, तो y equal to log x base 10 और डिफ्रेंशिएट किया आपने d y upon d x, log x base 10 का होता है 1 upon x log 10 base e, 1 upon x log 10। आप थोड़ा सा ये समझो, आपने बचपन में पढ़ा होगा, बचपन मतलब इलेवेंथ क्लास में, सॉरी, आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा base change theorem. Log a जो बेस बी होता है इसको हम लोग लिख सकते हैं log a base e upon log b base e. Log a base e मतलब बेस चेंज थ्योरम समझ रहे होंगे ना, बेस चेंज थ्योरम। सारे लोग होशियार लग रहे हैं, मुझे जरूरत नहीं है समझाने की, फिर भी देख लो इसको, ठीक है ना। बेस चेंज थ्योरम में लॉग ए अगर बेस बी है तो लॉग ए बेस ई और लॉग बी बेस ई हो जाता है। आप थोड़ा समझिए बेटा इसको, आप लोग तो वैसे भी बहुत ढेर सारे होशियार हैं। सुनिए, one upon x log ten base e, अब देखिए वन अपॉन एक्स की जगह पर रख दिया वन थाउजेंड, एक्स की जगह पे क्या रख दिया जो लेट किया था वन थाउजेंड, वन थाउजेंड। अब लॉग टेन बेस ई को हमने बेस चेंज थ्योरम लगा दी, तो log ten base ten upon क्या होना चाहिए था लॉग ई बेस टेन। इसको थोड़ा इसके साथ रिलेट करो, अब फर्स्ट एंड फोर्थ से ऊपर आ जाएगी, तो क्या बन गया d y upon d x, क्या बन जाएगा d y upon d x equal to one upon one, तो लॉग टेन बेस टेन की वैल्यू क्या होती है one, log e base ten की वैल्यू आपके क्वेश्चन में गिवन है, ये रख दी zero point four three four three. तो बेटा आप थोड़ा समझ रहे होंगे ना, ये d y upon d x की जो वैल्यू आ रही है, अब d y upon d x में दोनों तरफ हम डेल्टा एक्स का मल्टीप्लाई करेंगे, आपके सामने देख रहे होंगे d y upon d x का डेल्टा एक्स का मल्टीप्लाई किया तो ये डेल्टा वाई बन गया, डेल्टा एक्स की वैल्यू आपके पास गिवन है फाइव, क्या गिवन है फाइव। अब डेल्टा वाई यहाँ से मिल गया। अब मेरी पूरी बात को समझना, आपने माना क्या, तो देखिए क्वेश्चन क्या था, y equal to log x base ten, और एक्स की वैल्यू क्या लेट की थी आपने? वन थाउज़ेंड। वन थाउज़ेंड आप यहाँ रखेंगे तो लॉग वन थाउज़ेंड बेस टेन पर जो वाई की वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है? थ्री आ रही है। अब यहाँ पे आइए, f x plus delta x equal होता है वाई प्लस डेल्टा वाई, तो वाई की वैल्यू कितनी है? थ्री, डेल्टा वाई की वैल्यू कितनी है? Zero point four three four three upon two thousand two hundred. ये वैल्यू रख के कैलकुलेट कर लेंगे, आंसर आ जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन बेटा थोड़ा देखिएगा, ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन और फिफ्टीन एक जैसा है। क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन और फिफ्टीन है ये दोनों क्वेश्चन एक जैसे हैं। Let radius of the sphere be small r, r equal to given है नाइन सेंटीमीटर, एरर, एरर मतलब डेल्टा आर की वैल्यू गिवन है zero point zero three metre. आपको डेल्टा एस मतलब है अप्रोक्सीमेट एरर निकालना किसका, सरफेस एरिया का। तो आप समझ रहे होंगे बेटा surface area of sphere S equal to होता है four pi r square. Surface of area, surface area of sphere क्या होता है, S equal to four pi r square. S equal to हो जाएगा four pi r square, differentiate with respect to r करेंगे तो D S upon D R हो जाएगा four pi into two R हो जाएगा, D S upon D R into delta R का दोनों तरफ मल्टीप्लाई किया, समझ रहे होंगे ना, डेल्टा आर का दोनों तरफ मल्टीप्लाई किया। देखिए बता देना जब आवाज समझ में नहीं आए, समझ रहे हो ना, कुछ बच्चों को सुनाई नहीं देता है। डेल्टा आर इक्वल टू हो जाएगा eight pi nine into zero point zero three, delta r equal to हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो delta S, sorry delta S equal to हो जाएगा two point one six pi metre square. ये एरर है किसमें, सरफेस एरिया में, समझना बेटा इसको। अगला क्वेश्चन आ रहा है यहाँ पे, देखिए फोर्टीन और सिक्सटीन दोनों एक जैसे क्वेश्चन, अगर आप बुक सामने आपके पास हो तो फोर्टीन और सिक्सटीन क्वेश्चन अगर आप देख रहे होंगे दोनों क्वेश्चन एक जैसे हैं। कहो तो देखिए मैं सिक्सटीन वाला क्वेश्चन आपको पढ़ के सुना दूँ। देखा, find the approximate change the volume of cube of side small x metres cause increasing the side of the one percent. मतलब सरफेस परसेंटेज एरर जो दी गई साइड की वो delta S upon S equal to दिया गया वन परसेंट। तो साइड ऑफ द क्यूब क्या दी गई है, एक्स, ये दी गई है, ठीक है ना। तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या हो जाएगा, we equal to x को डिफ्रेंशिएट करेंगे हम एक्स के रिस्पेक्ट में, d v upon d x equal to three x, दोनों तरफ डेल्टा एक्स का मल्टीप्लाई किया तो बन गया delta v, delta v equal to three x square delta S. अब इसमें एक्स का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया, ये three x square into x three x cube बन गया, डेल्टा एस अपॉन एस की वैल्यू वन परसेंट दी गई, ये एक्स क्यू ध्यान रखना इसको, delta v equal to three x cube one percent को लिख सकते वन अपॉन हंड्रेड डिवाइडेशन के zero point zero three x cube metre. अगला क्वेश्चन आ रहा है आपके पास, देखिए नाइन का एक सेवेंथ वाला पार्ट है, I think हम समझ रहे होंगे, हो सकता है ये क्वेश्चन आपको प्रॉब्लम कर रहा होगा, नाइन का सेवेंथ वाला पार्ट, और वैसे भी होशियार हैं आप लोग, प्रॉब्लम नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी बता देते हैं आपको, थोड़ा समझो आप। इस नाइन का सेवेंथ पार्ट जो दिया गया y equal to one upon two point zero zero two का क्यू, टू का स्क्वायर, एक्स इक्वल टू हमने बताया ना, इसको सबसे पहले डिफ्रेंशिएट करने के लिए सबसे पहले इसको एक्स लेट करते हैं, जब एक्स लेट कर y equal to one upon x square हो जाएगा। अप्रोक्सीमेशन के लिए एक बार x equal to two let करेंगे और एक्स पर डेल्टा एक्स ये पूरा हो जाएगा तो डेल्टा एक्स निकलेगा zero point zero zero two. आप सुनिए यहाँ पे one upon y equal to one upon x की जगह पर हमने जो वैल्यू लेट किया है यहाँ पे ये टू रखेंगे तो y equal to one upon four आ जाएगा। समझ रहे होंगे, बहुत क्वेश्चन ऐसे सॉल्व किए हैं आपने, अब तो दिमाग में आ गया होगा, और अगर नहीं आ रहा है तो फिर थोड़ा सा गर्मी का भी इफेक्ट हो सकता है आपके साथ। सुनिए, d y upon d x equal to वन अपॉन एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएट करेंगे, माइनस का टू अपॉन एक्स के हो जाएगा, डेल्टा एक्स का दोनों तरफ मल्टीप्लाई करेंगे, delta y equal to minus two upon x into delta x हो जाएगा। आप सुनिए मेरी पूरी बात को जरा आप लोग, delta y equal to minus का two upon eight zero point zero zero two हो जाएगा। आप सुनिए, डेल्टा एक्स रख दिया, एक्स रख दिया, दोनों को डेल्टा वाई आ गया। आपके पास डेल्टा वाई है, आपके पास वाई है। अब ये तो मेरे घर की बाई भी सॉल्व कर सकती है ना, आपके पास जब ये दोनों मिल जाए ना, बाई प्लस डेल्टा वाई रख दो, आंसर आ जाएगा। सुनिए अगला क्वेश्चन करते हैं। देखिए आपके पास एक क्वेश्चन दिया गया है log four base ten, log four base ten की वैल्यू ये गिवन है, लॉग ई बेस टेन की वैल्यू ये गिवन है, और y equal to four point zero zero four का अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालना है इसकी, अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालना है इसकी आपको। सुन लोगे ना मेरी बात को आप लोग। देखिए x equal to four point zero four, x equal to four point zero four, सबसे पहले हमने यहाँ पे y इक्वल टू इस पूरे को x माना, log x base से डिफ्रेंशिएट किया, d y upon d x one upon x हुआ, d y upon d x में डेल्टा x का मल्टीप्लाई किया, डेल्टा y बन गया। अब x और डेल्टा x की जो वैल्यू है ना, ये कहाँ से लाएंगे हम लोग, सबसे पहले हमने x equal to four let किया और x plus delta x ये पूरा लेट किया। मैंने बोला ना हमेशा x की वो वैल्यू लेट करते हैं ना जो वैल्यू हम लोगों को फाइंड आउट हो सकती है। दूसरी बात, आपके सामने जो क्वेश्चन दिख रहा है ना, ये फोर जो दिख रहा है ना फोर, इस फोर बेस टेन पर जो वैल्यू मिल रही है ना, इसकी जरूरत पड़ेगी आपको आगे। तो x की वैल्यू फोर रखने पर डेल्टा x आ गया जीरो पॉइंट जीरो फोर। अब बेटा थोड़ा समझना है यहाँ पे, डेल्टा y की वैल्यू x और डेल्टा x की जब वैल्यू आपने रखी तो डेल्टा y इक्वल टू कितना, लॉग x बेस ही, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे फिर आगे base change theorem, base change theorem B C T, ये मेरा ना <clears throat> ट्रिक है कि हाँ बी सी टी कोई आपको वैसे नहीं बी सी टी मिल जाएगी, इसको हम बेस चेंज थ्योरम बोलते हैं। बेस देखिए लॉग एक्स बेस ही, अब देखिए log x base ten log e base ten, दोनों का बेस सेम होना चाहिए। यहाँ पे log x base t log e base t कह सकते हैं, log x base a log e base a कह सकते हैं। आप यहाँ पे लॉग एक्स बेस मान लो यहाँ पे अगर पप्पू ले लिया आपने तो यहाँ पर भी आपको पप्पू ही लेना पड़ेगा, ठीक है ना। Log x base Pappu upon log e base Pappu, base दोनों सेम होना चाहिए, ध्यान रखना बच्चों। अब आगे देखो क्वेश्चन को, y equal to log four base ten upon log e base ten. अब लॉग फोर बेस टेन की वैल्यू भी आपके क्वेश्चन में गिवन है, लॉग ई बेस टेन की वैल्यू गिवन है, बहुत बढ़िया। जब सब गिवन है तो फिर जरूरत क्या आपकी। सुनो ये सब वैल्यू पुट किया आप इस y d y delta y आगे दोनों का ऐड करके आंसर निकाल लिया, समझ सकते हैं आप लोग, ठीक है। ओके ट्राई करिएगा, कोशिश करेंगे हम लोग कल नया चैप्टर कंटिन्यू करने के लिए, और बराबर आप जुड़े रहिए, इसका एंजॉय करते रहिए। Thank you.